Hello everyone, welcome to dazzle point. मैं हूं mankesh और आज की क्लास शुरू करने से पहले एक उक्ति हम यहां देखेंगे। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। यानी हमें अपने काबिलियत पर विश्वास करना चाहिए, हमें आत्मविश्वास के साथ अपने काम करने चाहिए। अगर आप अपने आप पर भरोसा है तो आप जरूर सफल होंगे। तो आज की क्लास जो है ये है Conditional Sentences. और Conditional Sentences आ, मैं बता दूं कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और स्पेशली बहुत सारे बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं। और ये जो नोट्स हैं ये मैंने खुद से तैयार किए हैं और Conditional Sentences by Kashyap mankesh। और अगर आपको कोई इंक्वायरी करनी हो, कोई जानकारी लेनी हो तो आप दिए गए नंबर पर यानी eight two one zero six three three four eight five पर आप कॉल कर सकते हैं और जो भी कुछ जानना चाहते हैं बिल्कुल जान सकते हैं। तो लेट ना कर, करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं Conditional Sentences. और ये जो सेंटेंसेस होंगे आज की क्लास में, ये बेसिक और एडवांस सेंटेंसेस के रूल भी होंगे और बहुत सारे हम लोग सेंटेंसेस भी बनाएंगे जो कि आपके स्पोकन के अलावे स्पोकन के अलावे आपकी WRITING SKILLS में बहुत और बेहद उम्दा रोल प्ले करेगा। तो आप लोग वीडियो के स्किप ना करेंगे, आप लोग बिल्कुल जरूर देखें क्योंकि एक एक सेंटेंस को हम लाजवाब तरीके से यहाँ आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि कंडीशनल सेंटेंस क्या होता है और conditional sentence describe the result of a certain condition, यानी कोई निश्चित या सर्टेन कंडीशन के रिजल्ट को यानी परिणाम को डिनोट करता है। दूसरी चीज द if clause, if का हम यूज करते हैं कंडीशनल सेंटेंस में, टेल्स यू द कंडीशन, यानी जब हम इफ का यूज करते हैं तो ये कंडीशन को डिनोट करता है, ये सिचुएशन को डिनोट करता है, स्थिति को डिनोट करता है। Yes, if we study hard and main clause और मेन क्लॉज, यानी हम दो तरीके से, एक हम इफ क्लॉज का यूज करते हैं। इफ क्लॉज जो होता है ये कंडीशन के बारे में बताता है और दूसरा है मेन क्लॉज जो कि उसके रिजल्ट को डिनोट करता है। यानी इफ क्लॉज जो कि आपको कंडीशन बताता है, कंडीशन बताता है, और मेन क्लॉज जो होता है मेन क्लॉज जो होता है ये उसके परिणाम को डिनोट करता है। मुझे बिल्कुल उम्मीद है कि आप लोग को बिल्कुल एक एक पॉइंट समझ में आएगा ही आएगा। अब आगे बात करते हैं, यहाँ हम बहुत ही बेहतरीन एक एग्जाम्पल लेते हैं और ये एग्जाम्पल की हम बात करें तो यहाँ आप आएंगे कि इफ यू स्टडी हार्ड, अगर आप बहुत मेहनत करते हो, बहुत पढ़ाई में मेहनत करते हो, यानी स्टडी हार्ड करते हो, मेन क्लॉज यहाँ tells you the result, you will pass your exams, यानी आप एग्जाम पास कर लोगे। यानी अगर आप बहुत मेहनत करोगे, बहुत अध्ययन करोगे, कड़ी मेहनत करोगे तो तुम एग्जाम को पास कर लोगे। क्लियर? अब यहाँ the order of clause does not change the meaning, यानी अगर हम क्लॉज के ऑर्डर को चेंज कर दें, यानी मेन की जगह हमने इफ लिख दिया और इफ की जगह हमने मेन क्लॉज लिख दिया, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, उसके अर्थ में कोई बदलाव नहीं होंगे। अब आगे बात करते हैं कि जो क्लॉज हैं, ये क्लॉज बेसिकली अगर देखा जाए तो ये एक बहुत सारे बच्चे हैं जो कि आ, उनके लिए ये बहुत ही एक टफ वर्क हो जाता है और वे बहुत क्लियर इसके बारे में नहीं बता पाते हैं। तो ये बात करें तो five main ways of constructing conditional sentences in English. अगर आप इंग्लिश में Conditional Sentences के टाइप्स को देखेंगे तो ये फाइव टाइप्स हैं और in English in all cases और सभी केसेस में this sentences are made up of an if clause, यानी सारे के सारे, यानी जितने सारे ये फाइव टाइप्स के जो Conditional Sentences होंगी ये इसमें सब में इफ क्लॉज और इफ क्लॉज के अलावे मेन क्लॉज होना ही होना है, मेन क्लॉज होगा। अब यहाँ main clause in many negative conditional sentences, बहुत सारे नेगेटिव Conditional Sentences होते हैं जिसमें हम निगेशन यानी नॉट का यूज करते हैं, तो there is an equivalent sentence constructions using unless instead of if. अगर हम नेगेटिव बनाते हैं Conditional Sentences में तो इफ क्लॉज की जगह, इफ की जगह हम अनलेस का यूज करते हैं। किसका यूज करेंगे? अनलेस का यूज करते हैं नेगेटिव सेंटेंस में। हम लोग इसके बारे में एक एक सेंटेंस को बेहतर तरीके से, लाजवाब तरीके से यहाँ समझने वाले हैं। अब यहाँ एक चीज यहाँ चर्चा करें, यहाँ main the conditional यहाँ, और ये पांच जो Conditional Sentences हैं आपको मैं बता दूं, पहला है द जीरो कंडीशनल, और जीरो कंडीशनल में यहाँ देखोगे पहले है इफ, और इफ के तुरंत बाद हमने यूज किया है प्रेजेंट सिंपल। और प्रेजेंट सिंपल का अगर बात करें तो इसका मैंने बताया है सब्जेक्ट वी वन या वी फाइव, और उसके बाद से हम तुरंत लिखते हैं ऑब्जेक्ट लिखते हैं, ये प्रेजेंट सिंपल कहते हैं। और पहचान आपको पता होना चाहिए, ता है ती है ते है, ये जनरली पहचान होता है। और ये इफ क्लॉज, इसको हम इस तरीके से हम बात करें तो इसे हम इफ क्लॉज के नाम से जानेंगे, इफ क्लॉज। और बाकी जो मेन जो क्लॉज होगा, जो मेन सेंटेंस होगा, जो कि, आ, उसके रिजल्ट को डिनोट करता है, ये हो जाएगा मेन क्लॉज। ये क्या हो जाएगा तो आपको यहाँ मेन क्लॉज। ये क्लॉज क्या होता है तो इसके बारे में मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, आप वीडियो को जाकर बिल्कुल देखें, वहां आपको एक एक कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर आपको मिल जाएगा। अब यहाँ एक चीज, if you heat water, if you, यहाँ देखोगे इफ का हमने यूज किया, उसके बाद सिंपल प्रेजेंट यानी you heat water to 100 degree, अगर आप पानी को 100 डिग्री सेल्सियस पर हीट करते हैं, उबालते हैं, यस वो हीट करते हैं, इट बॉयल्स, तो यह उबलने लगता है। यस, तो यहां हमने क्या किया, एक कंडीशन यहां दिया गया और ये कंडीशन है 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर पानी को हीट करना, और इसका परिणाम क्या होगा, इट बॉयल्स यानी उबलने लगना। आगे की हम बात करते हैं जो दूसरा कंडीशनल सेंटेंस है, और दूसरा जो कंडीशनल सेंटेंस मैंने ब-, लिखा है यहाँ, ये द फर्स्ट कंडीशनल, फर्स्ट कंडीशनल, और फर्स्ट कंडीशनल में भी हम यूज करते हैं ठीक इसी तरीके से। पहला इफ क्लॉज होगा, उसके बाद से सिंपल प्रेजेंट या सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडिफिनिट, उसके बाद हम कॉमा का प्रयोग किए हैं, और उसके बाद से यहाँ देखोगे तो विल और इन्फिनेटिव का यूज किया जाता है। तो यहाँ मतलब कहने का मतलब है इफ के तुरंत बाद हम प्रेजेंट इंडिफिनिट के सेंटेंस लिखते हैं, प्रेजेंट इंडिफिनिट के सेंटेंस लिखते हैं, और उसके बाद हम लिखते हैं जो भी लिखे उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ इफ और उसके बाद प्रेजेंट इंडिफिनिट या सिंपल, और अगला जो मेन क्लॉज होगा ये मेन क्लॉज होगा आपको फ्यूचर में, यानी सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद हम विल या शैल का प्रयोग करते हैं, उसके तुरंत बाद we one और उसके बाद यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का। तो ये, आ, फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस में पहला यानी जो इफ क्लॉज होगा ये सिंपल प्रेजेंट का होगा, और सिंपल प्रेजेंट का मैंने बताया है सब्जेक्ट और उसके बाद we one या वी फाइव और उसके बाद हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का। जैसे इफ इट रेन्स टुमारो, अगर कल बारिश होगी, अगर, अगर कल बारिश होगी, we will go to the cinema, तो हम लोग सिनेमा चलेंगे। यस, तो इसमें ये जो फर्स्ट कंडीशनल है ये आपको फ्यूचर को डिनोट कर रहा है, फ्यूचर एक्शन को डिनोट कर रहा है। यानी पहला कंडीशन क्या है कि कंडीशन है कि बारिश होने का कंडीशन, और उसके परिणाम क्या होगा, उसका रिजल्ट क्या होगा, go to the cinema, cinema जाना। क्लियर। अब इस पर भी हम बहुत बेहतरीन लाजवाब एक एक कंसेप्ट, एक एक तथ्यों के साथ हम जानेंगे। तो यहाँ हम जानेंगे सेकेंड कंडीशनल, और सेकेंड कंडीशनल में यहाँ दिया गया है इफ, और इफ के बाद सिंपल पास्ट टेंस का हम यूज करते हैं। सिंपल पास्ट का आप लोगों ने पढ़ा है, सिंपल पास्ट क्या है या पास्ट इंडिफिनिट कहो आप, पास्ट इंडेफिनिट कहो। तो सिंपल पास्ट में यहाँ जो इफ क्लॉज है, इफ क्लॉज, इसके तुरंत बाद हम सिंपल पास्ट का यूज करते हैं। और सिंपल पास्ट का जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है ये आपको सब्जेक्ट और उसके बाद we to और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट लिखते हैं। एक चीज यहाँ मैं बता दूं कि we to यानी वर्ब के सेकेंड फॉर्म को हम बोलते हैं ये we to past form, ये बोलते हैं पास्ट फॉर्म बोलते हैं। तो यहाँ इफ और पास्ट सिंपल, उसके बाद से अगला यानी जो मेन क्लॉज होगा ये वुड का यूज करेंगे। वुड के बारे में मैंने बताया है आपको, पूरे मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब को मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करी है। आप वहां जाकर वीडियो को देखें और बिल्कुल स्किप ना करें, क्योंकि मैंने एक एक पॉइंट बहुत ही लाजवाब तरीके से पढ़ाने की कोशिश करी है। तो ये सेकेंड कंडीशनल जो कि थर्ड, जो कि Conditional Sentences के टाइप्स है, उसमें वुड का प्रयोग किया गया है। तो ये हमने लिख लिया और उसके बाद से ये मेन जो क्लॉज होगा ये यानी सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट के बाद हम वुड का प्रयोग करेंगे और वुड के बाद हम यूज करते हैं we one और उसके बाद से ऑब्जेक्ट का।
यहाँ हम देखेंगे, यहाँ एक एग्जाम्पल यहाँ दिया हुआ है, if I had a lot of money, अगर मेरे पास बहुत पैसे होते। इफ, यहाँ इफ ये एक कंडीशन है, जैसे अगर मेरे पास बहुत पैसे होते, if I had a lot of money, क्या बोलोगे? If I had a lot of money I would travel around the world, तो मैं पूरी दुनिया का, पूरे संसार की यात्रा करता। Clear? I would travel around the world, पूरी दुनिया का यात्रा करता। ये चौथा कंडीशनल सेंटेंस, क्लियर है ना? अभी अब आगे चलते हैं और आगे हम यहाँ बात करेंगे जो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैंने बताया है। थर्ड कंडीशनल जो कि फिफ्थ टाइप का है और ये है इफ, और इफ के बाद हम पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। पास्ट परफेक्ट आपको मैंने बताया है कि पास्ट परफेक्ट टेंस को हम कहीं-कहीं पास्ट पार्टिसिपल टेंस भी कहते हैं, पास्ट पार्टिसिपल टेंस भी कहते हैं, पास्ट पार्टिसिपल टेंस। और पास्ट पार्टिसिपल टेंस कहें चाहे हम पास्ट परफेक्ट टेंस कहें, और इसका जो हिंदी जो, अ, पहचान होता है जनरली, चुका है, चुकी है, चुके हैं, सॉरी पास्ट है तो चुका था, हम यूज करेंगे चुका था, चुकी थी, चुका था, चुकी थी, चुके थे, या था, ये थी, ये थे। ये मैंने पूरे टेंस का मैंने एक एक वर्ड को मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, आप उसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। टेंस का बहुत ही एक्सटेंसिव वे में मैंने पढ़ाया है। तो पास्ट परफेक्ट की बात और पास्ट परफेक्ट की जो, अ, स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, उसके बाद हैड और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म और उसके बाद हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का। और यहाँ अगर बात करें पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म कहने का मतलब है कि हमने वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया है और ये पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहलाता है। अब आगे चर्चा करें यहाँ, उसके बाद यहाँ हम यूज करेंगे वुड और वुड के बाद हैव और उसके बाद से पास्ट पार्टिसिपल, यानी रिजल्ट जो होगा ये कंडीशनल में ये सब्जेक्ट लिखते हैं और सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम वुड का प्रयोग करते हैं, वुड का, और वुड के बाद हम हैव का प्रयोग करते हैं और वर्ब का थर्ड फॉर्म, और उसके बाद से हम ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। यानी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद वुड और वुड के बाद हैव, हैव के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म और उसके बाद से हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का। आपको मैं बता दूं कि अगर आप ये वीडियो स्किप करेंगे तो नो डाउट आप बहुत कुछ नहीं सीख पाएंगे और आपकी इंग्लिश उतनी लाजवाब और बेहतरीन नहीं होगी। अगर आप बेहतर तरीके से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आपकी इंग्लिश बहुत ही लाजवाब और बेहतरीन होगी ही, और आपकी WRITING SKILLS में बहुत बेहतरीन तरीके से सुधार होगा, जो कहीं ना कहीं आपके लिए बेहतर आ, करने में और WRITING SKILLS में लाजवाब तरीके से आप लिख पाएंगे। तो आप वीडियो के स्किप ना करें, एक एक को पार्ट को आप बार बार रिपीट करके देखें। तो आगे हम बात कर रहे हैं यहाँ, if I had gone to bed early, अगर मैं पहले बिछावन पर चला गया होता या मैं पहले सो गया होता, yes I would have caught the train, तो मेरी ट्रेन न छूटती और मैं ट्रेन पकड़ लेता, मैं ट्रेन यानी यानी I had I would have caught the train. तो यहाँ आप क्या देख रहे हो, यहाँ इफ आई हैड गॉन, ये जो सेंटेंस है ये पास्ट परफेक्ट का, यानी इफ क्लॉज का यूज किया गया और उसके बाद पास्ट परफेक्ट का यूज किया गया और आई, आई के साथ हमने हैड और भी थ्री का यूज किया, यानी गो का गो वेंट और थर्ड फॉर्म होता है gone, go went gone. If I had gone to bed early, अगर मैं पहले बिछावन पर चला गया होता या पहले मैं सो गया होता, yes I would have caught, ये कैच है और कैच का ये सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म ये आपको कॉट है। तो I would have caught the train, तो मैं ट्रेन पकड़ लिया होता या मैं ट्रेन से चला गया होता, मैं मिस ना करता। तो ये पांच कंडीशनल सेंटेंस है जो कि आपको बहुत लाजवाब तरीके से यहाँ मैंने बताया है। बहुत सारी चीज़ें अभी इस पर हमको काम भी करने हैं। यहाँ आप देखोगे कंडीशनल सेंटेंस, कंडीशनल सेंटेंसेस में जो टाइप जीरो है ये जनरल जो ट्रूथ को दर्शाता है, जो वास्तव में सत्य हो, यस, जो यूनिवर्सल ट्रूथ को डिनोट करता है, जो सत्य है उसको डिनोट करता है। और इसका इफ जो क्लॉज होता है, मैंने ऑलरेडी बताया भी है इफ क्लॉज, और इफ क्लॉज जो होगा ये सिंपल प्रेजेंट और मेन क्लॉज यानी जो वर्ब जो टेंस होगा ये भी क्या होगा, सिंपल प्रेजेंट टेंस का ये वाक्य होगा। क्लियर है सबको एकदम? कोई डाउट किसी को नहीं ना? क्लियर। अब सिंपल प्रेजेंट मैंने बता भी दिया है, और अगला है टाइप वन में, ये मैंने बताया भी है, लेकिन यहाँ a possible condition and its probable result, एक संभावित Condition को डिनोट करता है और उसका जो रिजल्ट होता है ये भी प्रोबेबल होता है, इसकी भी संभावना रहती है। यानी एक एक अगर Condition आएगी तो संभावना ऐसी उसके रिजल्ट की बनती है। तो ये टाइप वन क्या डिनोट करता है? तो टाइप वन डिनोट करता है a possible condition and its probable result, यानी Condition भी और रिजल्ट दोनों की संभावना का ज्यादा हम एम्फेसाइज करते हैं। क्लियर है? अब आगे ये इसका जो if clause होगा, जिसे if clause, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस होगा और सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस का ये if clause होगा। लेकिन अगर जो मेन क्लॉज की हम बात करें तो मेन क्लॉज क्या होगा? सिंपल फ्यूचर में होगा। और सिंपल फ्यूचर की बात करें तो सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम विल या शैल का प्रयोग करते हैं, उसके बाद we one और उसके बाद हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का। तो मैंने आपको पहले ही बहुत बेहतरीन तरीके से समझाया है कि जो टाइप वन है इसमें Condition और सिचुएशन दोनों का प्रोबेबिलिटी होती है, दोनों का पॉसिबिलिटी और प्रोबेबिलिटी होती है, संभावना रहती है। ये थर्ड, अब हम बात करेंगे थर्ड। एक चीज यहाँ एक चीज मैं बता दूं कि आपको बहुत सारे एग्जाम्पल के तहत मैं अभी बताऊंगा जो कि बहुत ही एक्सटेंसिव तरीके से मैंने कोशिश करी है बताने की। अगर जिसको नोट्स की ज़रूरत होगा पीडीएफ का, तो जो मैंने नंबर आपको ऑलरेडी बता दिया है आप उस पर कमेंट कर सकते हैं या आप उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं दिए गए नंबर पर, और आप मुझसे बिल्कुल ले सकते हैं, या मेरे टेली, टेलीग्राम आ, से आप जुड़कर dazzle point mankesh के आ, से जुड़कर आप सारे के सारे पीडीएफ आप मुझसे ले सकते हैं, जो कि बेहतरीन WRITING SKILLS, स्पीकिंग स्किल्स के लिए बेहतर हो सकता है। अब आगे यहाँ चल रहे हैं, आ, ये आगे हम बात करेंगे यहाँ थर्ड का। थर्ड में आपको टाइप टू दिया गया है और ये टाइप टू हाइपोथेटिकल Condition दिया गया है। और हाइपोथेटिकल जो Condition होता है ये क्या होता है, इस पर हम लोग थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो हाइपो क्या, हाँ ये तो हम क्या करते हैं कि कल्पना की बात कर रहे होते हैं या इमेजिन, यस हाइपोथेटिकल की बात।
और हाइपोथेटिकल का जो वास्तविक जो मीनिंग होता है बेस्ड ऑन सिचुएशन, जो स्थिति के आधार पर आ, बेस हो, आधार हो, और यानी प्राकल्पना पर आधारित हम बोल सकते हैं, या इमेजनरी प्राकल्पना, ये हम बोल सकते हैं प्राकल्पना, यस स्थिति को डिनोट करता है जो हम कल्पना कर रहे होते हैं। और टाइप ये टू है जो कि ये मैंने बताया, ये third type of conditional sentences हैं। अब यहाँ hypothetical condition and its probable result, यानी मैंने क्या बताया कि जो Condition होगा जिसे हम if clause भी कहते हैं, if clause कहते हैं, ये इसकी जो Condition होगा ये हाइपोथेटिकल या प्राकल्पित सिचुएशन को डिनोट करता है, यानी आपकी कल्पना को डिनोट करता है। और इसका जो रिजल्ट होगा, जो परिणाम होगा, ये प्रोबेबल होगा, यानी जो संभावना को डिनोट करता है, यानी रिजल्ट संभावित होगा, रिजल्ट परिणाम संभावित होगा। अब आगे यहाँ इसमें मैंने बताया था जो if clause होगा ये सिंपल पास्ट का होगा, और सिंपल पास्ट में मैंने बताया सब्जेक्ट भी टू और उसके बाद से हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का, और भी टू को बोर्ड पर ध्यान दो सब, भी टू को हम सिंपल पास्ट फॉर्म कहते हैं, पास्ट फॉर्म कहते हैं। क्लियर? यानी मैंने बताया है कि जो मेन वर्ब है, मेन वर्ब को पांच फॉर्म में हम बांटते हैं, पांच फॉर्म, और ये पांचों जो फॉर्म है, इस पांचों फॉर्म को हम लेक्सिकल वर्ब कहते हैं, लेक्सिकल वर्ब कहते हैं। यस। और वर्ब के पहले फॉर्म को मैंने ऑलरेडी बताया कि प्रेजेंट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म को पास्ट फॉर्म, थर्ड को हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और वर्ब के चौथे फॉर्म को प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहते हैं। वर्ब के चौथे फॉर्म को क्या कहेंगे? प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म कहते हैं, यानी जिसमें हम वर्ब के बेस फॉर्म में, यानी वर्ब के पहले फॉर्म में आईएनजी जोड़कर बनाते हैं। जैसे रीड का रीडिंग, टॉक का टॉकिंग, स्पीक का लाफ का लाफिंग, गो का गोइंग। क्लियर? तो ये चीजें। और उसके बाद से जो हमारा मेन क्लॉज होगा ये होगा प्रेजेंट कंडीशनल और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का। अब एक चीज यहाँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस का या प्रेजेंट Conditional Sentences, इसको और भी हम विस्तृत तरीके से यहाँ जानने वाले हैं। अगर आपको न समझ में आए तो आप वीडियो को जरूर बार बार रिपीट करें, क्योंकि ये बहुत आ, आसान नहीं है। बहुत सारे लोग इसका अर्थ नहीं समझ पाते हैं। इंग्लिश लिटरेचर में इसका बहुत बेहतरीन तरीके से यूज़ किया जाता है। तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल पढ़ने चाहिए, एक एक कंसेप्ट को क्लियरली जानने की कोशिश करनी चाहिए ताकि आपकी स्किल्स में सुधार हो सके और आप भी इंग्लिश में बेहतर लाजवाब बन सकें। तो आगे हम बात कर रहे हैं यहाँ, ये आपको क्लियर हो गया। अब आगे यहाँ चर्चा कर रहे हैं हम अगला, यानी फोर्थ जो नंबर है टाइप थ्री, और ये कंडीशनल सेंटेंस के ये चौथा टाइप है। और इसका यूज हम कहाँ करते हैं? यूज अगर हम बात करें तो ये अनरियल, सब कोई लिख लो ये, या पीडीएफ दे देंगे, पीडीएफ से लिख लेना, हालांकि समझो पहले, ठीक। ये एन अनरियल पास्ट कंडीशन, जो बीते हुए यानी पास्ट कंडीशन में, यानी जो बीती हुई समय में जो एक अनरियल अवास्तविक सिचुएशन को और कंडीशन के बारे में बात कर रहा हो, तो हम यूज करते हैं टाइप थ्री, यानी टाइप थ्री में कंडीशनल सेंटेंस के चौथे भाग की हम अध्ययन करते हैं। तो टाइप थ्री में क्या होता है, एन अनरियल पास्ट कंडीशन, यानी बीते हुए समय में जो अनरियल हो, जो वास्तविक सिचुएशन को, कंडीशन को, स्थिति को डिनोट करता हो, और इसका भी रिजल्ट क्या हो, प्रोबेबल हो, जो कि पास्ट में हो, यानी बीते हुए समय में ये संभावित रहा हो, उसके लिए हम टाइप थ्री का यूज करते हैं। ऑलरेडी आपको मैंने स्ट्रक्चर बता दिया है, लेकिन एक बार फिर से मैं बताऊंगा आगे एक एक सेंटेंस क्लियर करके। और इसमें टाइप थ्री में यानी जो कंडीशनल सेंटेंस के चौथा पार्ट है, तो इसमें पहला जो इफ जो क्लॉज होगा ये पास्ट परफेक्ट का होगा, और पास्ट परफेक्ट का मैंने बता दिया चुका था, चुकी थी, या था, ई थी यूज करते हैं। अगर जनरली आप अगर हिंदी पहचान पर जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप हाँ बहुत सारे एक्सेप्शंस मिलेंगे और आप बहुत बेहतर नहीं समझ पाएंगे, इसलिए इंग्लिश में आप पढ़ें तो बेहतर होगा। तो ये पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट में यहाँ मैंने बताया है सब्जेक्ट लिखते हैं, उसके बाद हम हैड का प्रयोग करते हैं और इसे we three और ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। पास्ट परफेक्ट को मैंने बताया है, यानी परफेक्ट सेंटेंस को, परफेक्ट जो सेंटेंस होता है इसे हम पार्टिसिपल सेंटेंस भी कह सकते हैं। क्यों कहेंगे? क्योंकि हमने यहाँ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया, यानी पास्ट परफेक्ट, और इसका जो इफ क्लॉज होगा पास्ट परफेक्ट का होगा और परफेक्ट कंडीशनल यूज होगा, जिसमें मैंने ऑलरेडी बताया है वुड का प्रयोग। क्लियर? और आप उसे देख सकते हैं, यानी आपको अगर कंडीशनल सेंटेंस के बारे में जानना है तो ये बेहतरीन वीडियो हो सकती है आपके लाइफ का, इससे बेहतर कहीं आपको नहीं समझाया गया होगा। अब आगे अगला है मिक्स टाइप जिसे कहते हैं, और मैंने बताया कि जो यहाँ मिक्स टाइप जो कि टाइप फोर हम बोल सकते हैं, टाइप ये फोर, और इसमें ये मिक्स टाइप में एन अनरियल पास्ट कंडीशन को डिनोट करता है, अनरियल पास्ट कंडीशन को डिनोट करता है, और इसका जो रिजल्ट होता है ये प्रेजेंट का रिजल्ट को डिनोट करता है, प्रेजेंट के रिजल्ट को डिनोट करता है। जैसे एन अनरियल पास्ट कंडीशन यानी बीते हुए अवास्तविक कंडीशन को या स्थिति को डिनोट करता है, और इसका जो संभावित जो रिजल्ट होता है, जो परिणाम होता है, ये प्रोबेबल होता है प्रेजेंट में, यानी जो समय चल रहा हो, अगर नहीं किया होता तो आज मैं ये होता। क्लियर? तो ये अब इसमें जो मिक्स टाइप में है इसमें हम पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं, और पास्ट परफेक्ट का यूज करने का मतलब सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद हमने बताया हैड, और उसके बाद we three, और उसके बाद हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट का। और उसके बाद यहाँ बात करें प्रेजेंट कंडीशनल, और प्रेजेंट कंडीशनल क्या दर्शाता है? तो प्रेजेंट कंडीशनल डिनोट करता है ये प्रोबेबल रिजल्ट इन प्रेजेंट, यानी अभी के संभावित परिणाम को। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और इससे बेहतर आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो आप जरूर Conditional Sentences के टाइप्स को देखें। ये Part 1 है और अगले पार्ट में आपको बहुत ही कंप्रिहेंसिव एक एक कंसेप्ट यहाँ दिया गया है और इसके फंक्शंस कहाँ यूज किए जाते हैं ये मैं आपको बिल्कुल बता दूंगा। तो आप लोग जुड़े।